अध्याय तीन कि हम इन ही के लिए ठहराए गए हैं क्योंकि पहले भी जब हम तुम्हारे यहां थे तो तुमसे कहा करते थे कि हमें क्लेश उठाने पड़ेंगे और ऐसा ही हुआ है ये तुम जानते भी हो इस कारण जब मुझसे और ना रहा गया तो तुम्हारे विश्वास का हाल जानने के लिए भेजा कि कहीं ऐसा ना हूँ कि परिक्षा करने वाले ने तुम्हारी परिक्षा की हूँ और हमारा परिश्रम विर्थ हो गया हूँ पर अभी तिमुथी उसने जो तुम्हारे पास से आकर हमारे यहां आकर तुम्हारे विश्वास और प्रेम का सो समाचार सुनाया और इस बाद को भी सुनाया कि तुम सदा प्रेम के साथ हमें स्मरण करते हो और हमारे देखने की लालसा रखते हो जैसा हम भी तुम्हें देखने की इसलिए है भायों हमने अपनी सारी सकेती और क्लेश में तुम्हारे विश्वास से तुम्हारे विशे में शान्ती पाई क्योंकि अब यदि तुम प्रभु में स्थिर रहो तो हम चीवित हैं और जैसा आनंद हमें तुम्हारे कारण अपने परमेश्वर के सामने है उसके बदले तुम्हारे विशे में हम किस रीती से परमेश्वर का धन्यवा करें हम रात दिन बहुत ही प्रार्थना करते रहते हैं कि तुम्हारा मुद देखें और तुम्हारे विश्वास की घटी पूरी करें अब हमारा परमेश्वर और पिता आप ही और हमारा प्रभु येशु तुम्हारे यहां आने के लिए हमारी अगुआई करे और प्रभु ऐसा करे कि जैसा हम तुमसे प्रेम रखते हैं वैसा ही तुम्हारा प्रेम भी आपस में और सब मनुश्यों के साथ बढ़े और उन्नती करता जाए ताकि वो तुम्हारे मनों को ऐसा स्थिर करे कि जब हमारा प्रभु येशु अपने सब पवित्र लोगों के साथ आए तो वे हमारे परमेश्वन और पिता के सामने पवित्रता में निर्दोष ठहरे